शिवपाल यादव ने बड़ा फैसला लिया है और प्रसपा की सभी प्रादेशिक और राष्ट्रीय कमेटियां भंग कर दी हैं। इससे उनके भगवाधारी होने यानी बीजेपी में जाने के संकेत बढ़ गए हैं। प्रादेशिक और राष्ट्रीय कमेटियों को भंग करना शिवपाल यादव के अगले राजनीतिक कदम की शुरुआत के तौर पर देखा जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी में जाने की अटकलों के बीच प्रसपा अध्यक्ष शिवपाल यादव ने बड़ा फैसला लिया है। प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष shivpal singh yadav ने तत्काल प्रभाव से पार्टी के अपने सभी राष्ट्रीय और प्रांतीय इकाइयों को भंग कर दिया है। इस आदेश के साथ ही सभी पदाधिकारियों के पद खत्म कर दिए गए हैं। पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव आदित्य यादव की तरफ से अभी कहा गया है कि जल्द ही इस संबंध में नया फैसला लिया जाएगा। इसके बाद ही आगे की रणनीति बनाई जाएगी। इस बार के विधानसभा चुनाव में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी अध्यक्ष शिवपाल यादव ने पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav की समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था। चुनाव परिणाम आने के बाद से शिवपाल यादव और akhilesh yadav के संबंधों में फिर से खटास की खबरें आने लगीं। ऐसे में शिवपाल यादव की तरफ से अपनी पार्टी के सभी कार्यों को भंग करने को महत्वपूर्ण माना जा रहा है। अब यह तय हो गया है कि shivpal singh yadav एक बड़ा कदम उठाने जा रहे हैं। यह तय हो गया है कि वो समाजवादी पार्टी के साथ नहीं रहेंगे। यह तय हो गया है कि वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी भी नहीं चलाएंगे, क्योंकि इसकी सभी प्रांतीय और राष्ट्रीय कमेटियों को उन्होंने भंग कर दिया है। जब मैं सत्ता का संग्राम की यात्रा लेकर उत्तर प्रदेश की यात्रा में था, तब मैंने देखा प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के कई नेता हमारे कार्यक्रमों में आए। हालांकि वो समाजवादी पार्टी के साथ ही खड़े दिखाई देते थे और समाजवादी पार्टी के साथ शिवपाल यादव गए भी, उसी के टिकट पर उन्होंने चुनाव लड़ा। लेकिन जैसे ही चुनाव के नतीजे आए गए, ये तय हो गया कि शिवपाल यादव और akhilesh yadav की पटरी नहीं बैठने वाली है। बेशक विधानसभा चुनाव में शिवपाल यादव की याद akhilesh yadav को आई थी। शिवपाल यादव ने अपने तल्ख तेवर दिखाने शुरू कर दिए थे, लेकिन वो कहां जाएंगे इसको लेकर सवाल बना हुआ था। सबसे महत्वपूर्ण कदम यह था कि क्या वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी को ही चलाएंगे और इसको किसी अन्य दल के साथ, खासतौर पर बीजेपी के साथ ले जाएंगे। लेकिन ऐसा अब नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने इस पार्टी को भंग कर दिया है। आदित्य यादव जो उनके बेटे भी हैं और महासचिव भी हैं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के, उन्होंने इसके बारे में बाकायदा एक ऑफिशियल पत्र भी जारी कर दिया है। ये तो तय हो गया है कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी नहीं चलेगी, यानी शिवपाल यादव किसी ना किसी बड़े राजनीतिक दल में जा रहे हैं और इसमें भी कोई शक नहीं है कि उनके लिए सबसे बड़ी उम्मीद की किरण दिखाई दे रहा है बीजेपी का बैनर। दरअसल अपर्णा यादव पहले ही बीजेपी खेमे में आ चुकी हैं। अपर्णा यादव और शिवपाल यादव, ये पूरा परिवार का जो हिस्सा है, ये पूरा हिस्सा साथ में है। साधना गुप्ता जो mulayam singh yadav की पत्नी है, उनका जो धड़ा है जिसमें प्रतीक यादव, अपर्णा यादव, शिवपाल यादव भी इसी खेमे में दिखाई देते हैं।
वहीं mulayam singh yadav की विरासत को संभाल रहे हैं akhilesh yadav, जिनके साथ मुलायम खुद पिछले कुछ दिनों से खड़े दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब यह तय हो गया है कि akhilesh परिवार में अकेले पड़ गए हैं। बेशक mulayam singh yadav उनके साथ हैं और शिवपाल यादव का बीजेपी में जाना भी अब तय माना जा रहा है। शिवपाल यादव मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी मुलाकात कर चुके हैं। ऐसे में संगठन को भंग करने के इस आदेश को लेकर कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई हैं। इसे शिवपाल यादव के अगले राजनीतिक कदम की शुरुआत के तौर पर देखा जा रहा है। शिवपाल ने पिछले दिनों कहा था, वो उचित समय जल्द आने वाला है जिसका सबको इंतजार है। shivpal singh yadav ने इटावा के ताखा ब्लॉक में एक गांव में चल रही भागवत में कहा था कि जब व्यक्ति अपने और पराये की पहचान भूल जाता है तब घर में महाभारत होती है। धर्म और राजनीति दोनों में ये नीति लागू होती है। साइकिल चुनाव चिन्ह से लड़ने वाले प्रत्याशियों में उनकी जीत सबसे बड़ी हुई है, ये भी गौर करने वाली बात है। लेकिन akhilesh yadav से मनमुटाव अब बहुत साफ हो चुका है और प्रसपा की सभी प्रादेशिक और राष्ट्रीय कमेटियां भंग करके उन्होंने एक बड़ा संकेत दे दिया है। Video desk, Amar Ujala dot com.
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।